अब हम जानेंगे हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन का नियम। जी एच हेस ने सबसे पहले प्रयोगात्मक रूप से अभिक्रिया ऊष्मा को समझाने के लिए एक नियम दिया। इसमें उन्होंने विभिन्न प्रकार से जो एंथैल्पी परिवर्तन होता है रासायनिक परिवर्तन के दौरान, वो किस प्रकार से होता है, या जब हम किसी भी यौगिक के लिए एंथैल्पी परिवर्तन को प्रत्यक्ष रूप से गणना नहीं कर पाते हैं तो अप्रत्यक्ष ढंग से हम हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम के आधार पे किस प्रकार से हम उसके एंथैल्पी परिवर्तन की गणना कर सकते हैं, इसके बारे में इन्होंने बताया। हेस के नियम के अनुसार किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जो भी एंथैल्पी परिवर्तन होता है उसका मान हमेशा स्थिर होता है, चाहे वह अभिक्रिया एक विधि से हो या फिर कई प्रकार की विधियों से होता हो। इसे हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर ए परिवर्तित होता है सी में, जो कि एक माध्यमिक उत्पाद के फॉर्म में है, और सी फिर परिवर्तित होता है बी में। तो यहाँ पर ए से सी का बनना और फिर सी से बी का बनना। इसी प्रकार यदि ए डायरेक्टली बी में परिवर्तित हो रहा है तो यह डायरेक्ट मेथड हो गया, और यहाँ पर यह सी में परिवर्तित हुआ पहले और फिर बी में आया, तो इसे हम अप्रत्यक्ष रूप से कह सकते हैं। लेकिन आप देखिए कि हर परिवर्तन के दौरान यहाँ पर जो एंथैल्पी का मान होगा वह स्थिर होगा। तो ए सीधे सीधे बी में परिवर्तित होता है तो उस समय एंथैल्पी परिवर्तन है डेल्टा एच। दूसरी स्थिति है जब ए सी में परिवर्तित होता है तो जो एंथैल्पी परिवर्तन है वह है डेल्टा एच वन। तो चूंकि यह एंथैल्पी परिवर्तन है प्रथम पद के लिए, अब यह सी परिवर्तित होता है वापस बी में, तो यहाँ एंथैल्पी परिवर्तन यानी डेल्टा एच टू है, तो यह द्वितीय पद के लिए हो गया। तो जब हम H1 और H2 को प्लस करते हैं, डेल्टा H1 एवं डेल्टा H2 को प्लस करेंगे तो जो भी मान आएगा एंथैल्पी परिवर्तन के लिए वह मान इस डेल्टा H के इक्वल होता है। तो यहाँ पर इसे हम एक और उदाहरण से समझ लेते हैं कि किस प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड बनता है कार्बन और ऑक्सीजन से। तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो बनना है वह एक पद में भी हो सकता है और हम इसे दो अलग-अलग पद में भी देख सकते हैं। और आप जब इनकी वैल्यूज़ को देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि हर एक स्थिति में जो एंथैल्पी परिवर्तन है वह एक समान है। तो देखिए उदाहरण, यहाँ पर कार्बन ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। तो सबसे पहले स्थिति यहाँ देखिए, कार्बन से कार्बन डाइऑक्साइड बना, तो कार्बन जब कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हुआ तो प्लस ओ टू होगा, और यहाँ पर डेल्टा एच का जो मान है, यहाँ डेल्टा एफ एच नॉट लिखा हुआ है, तो इसका अर्थ है कि मानक अवस्था में संभवन की एंथैल्पी एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है ना, स्टैंडर्ड कंडीशन में एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, तो ये वैल्यू है minus three ninety three point five kilo joule per mole. तो ये तो पहली स्थिति हो गई। यहाँ पर दूसरा हम देखेंगे कि यही कार्बन हाफ ओ टू के साथ जब प्लस होता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड में परिवर्तित हुआ, और कार्बन मोनोऑक्साइड जब फिर से हाफ ओ टू के साथ प्लस होता है तो वह सी ओ टू में परिवर्तित होता है। तो पहला पद ये हुआ कि सी से सी ओ का बनना हाफ ओ टू के प्रेजेंस में, तो यहाँ जो एंथैल्पी परिवर्तन है delta F H naught equal to minus one hundred ten point five kilo joule per mole. दूसरी स्थिति है सी ओ प्लस ओ टू से यहाँ पर बना है C O plus half O two से बनता है सी ओ टू। तो इसके लिए जो डेल्टा एफ यहाँ एच नॉट के फॉर्म में लिखा हुआ है यह मान, तो minus two eighty three kilo joule per mole है। तो जब ये दोनों मानों को आप जोड़ेंगे, देखिए हमने समीकरण को कैसे लिखा, C plus half O two is equal to C O, इसी चित्र को हम समीकरण का रूप देते हैं, तो यह C plus half O two is equal to C O, तो डेल्टा आर एच नॉट, ये जो डेल्टा आर एच नॉट है यह रिएक्शन की एंथैल्पी या हम इसे एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन कहते हैं। चूँकि यहाँ पर जो क्रिया हो रही है कार्बन से कार्बन मोनोऑक्साइड बना है, तो हम इसे कार्बन का के लिए जो दहन एंथैल्पी है वह भी कह सकते हैं। तो carbon half O two is equal to C O में परिवर्तित हुआ, तो जो डेल्टा आर एच नॉट है वह माइनस एक सौ दस दशमलव पाँच किलो जूल पर मोल है। और दूसरी स्थिति जहाँ पर देखिए दूसरे समीकरण में C O plus half O two is equal to C O two, यहाँ पर जो डेल्टा आर एच नॉट लिखा है equal to minus two eighty three kilo joule per mole है। तो जब हम दोनों समीकरणों को प्लस करते हैं, दोनों समीकरणों को प्लस करने का यह अर्थ है कि हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम में हमने यही जाना कि यदि कोई अभिक्रिया एक पद में हो रही है या एक से अधिक पदों में हो रही है, संपूर्ण परिवर्तन के दौरान जो एंथैल्पी का मान है वह स्थिर ही होगा, चाहे वह किसी भी विधि से प्रक्रिया संपन्न हो रही हो। तो जब दोनों समीकरणों को आप जोड़ेंगे तो देखिए जो मान है वह डायरेक्टली जब कार्बन ऑक्सीजन से क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है उस मान के या उस एंथैल्पी परिवर्तन के मान के ही बराबर पाएँगे। तो यह मान प्राप्त होता है जब दोनों समीकरणों को जोड़े तो जो मान प्राप्त हुआ C plus O two is equal to C O two और delta R H naught equal to minus three ninety three point five kilo joule per mole. तो इस प्रकार यह जो पूरा उदाहरण है यह हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम के आधार पर आपको दिया गया।
हेस के नियम को उष्मागतिकी ढंग से यदि एक्सप्लेन करना हो तो हम चक्रीय प्रक्रम के आधार पर इसे समझेंगे। तो किसी भी चक्रीय प्रक्रम में आपने जाना कि जहाँ से अभिक्रिया प्रारंभ होती है, अभिक्रिया पूरे अन्य कई पदों में गुजरते हुए वो वापस अपने मूल अवस्था तक पहुँच जाती है। जैसे यहाँ पर देखिए ए से जेड में परिवर्तन हुआ और दूसरी स्थिति में देखिए ए से बी में परिवर्तन, बी से सी में और सी से डी में, डी से फिर जेड में। तो चार अलग-अलग यहाँ पर स्टेप हमें देखने को मिलते हैं और ऊपर वाला जो है वो डायरेक्ट एक स्टेप में होने वाला रिएक्शन है। तो चक्रीय प्रक्रम में जो ऊर्जा का परिवर्तन होता है वह शून्य माना जाता है, चाहे वह सिस्टम कई पदों से होकर गुजरता है तो कई पदों से गुजरने के बाद भी वह पुनः अपने वापस मूल अवस्था तक पहुंच जाते हैं। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि किस प्रकार ये दोनों जो ऊष्मा का मान है, जो हमने हेस के नियम में ये जाना कि किस प्रकार एक पद में यदि रिएक्शन होता है तो एंथैल्पी परिवर्तन, कई पदों में रिएक्शन होने पर एंथैल्पी परिवर्तन का मान किस प्रकार बराबर हो जाता है, इसका सत्यापन करने के लिए हम इस उष्मागतिकी प्रक्रम को समझेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए कि ए से जब Z में परिवर्तन होता है तो Q1 ऊष्मा अवशोषित होती है। दूसरा यहाँ पर देखिए जब A से B में परिवर्तन हुआ तो जो ऊष्मा है वह है Q1, B से C में परिवर्तन के लिए ऊष्मा का मान है Q2, C से D में परिवर्तन के लिए ऊष्मा परिवर्तन Q3 और यहाँ पर D से वापस Z में परिवर्तन होने के लिए जो ऊष्मा का मान है वह है Q4। यहाँ पर जो A से Z में परिवर्तन होता है तो Q1 ऊष्मा अवशोषित होती है और जब हम चार अलग अलग पदों से होते हुए A से Z में पहुँचते हैं Q1, Q2, Q3, Q4, यदि इन सब का योग किया जाए तो वह मान हमें प्राप्त होता है कैपिटल Q2। देखिए Q1 plus Q2 plus Q3 plus Q4 equal to Q2। तो यहाँ पर जो Q2 का मान है वह Q1 से ज़्यादा होता है। तो चूंकि किसी भी चक्रीय प्रक्रम में वापस उसी मूल अवस्था तक पहुँच जाते हैं तो यहाँ पर Q2 minus Q1 equal to zero होता है। तो चूंकि चक्रीय परिवर्तन में हमने ये जाना कि ऊर्जा परिवर्तन का मान शून्य होता है और Q2 का मान Q1 से अधिक है, तो Q2 greater than Q1, तो जब हम Q2 minus Q1 यहाँ पर Q2 minus Q1 करेंगे इक्वल टू शून्य, चूंकि चक्रीय प्रक्रम के लिए ऊर्जा परिवर्तन शून्य है तो Q2 greater than Q1 है और यहाँ पर Q2 बराबर Q1 कर सकते हैं, क्योंकि अब हम माइनस क्यू वन को पक्षांतर कर देंगे तो Q2 बराबर होगा Q1 के। तो यहाँ पर भी देखिए जो ऊष्मा परिवर्तन का मान है वह मान दोनों अवस्थाओं के लिए, चाहे रिएक्शन एक पद में हो रहा हो, चाहे रिएक्शन दो अलग-अलग पदों में हो रहा हो या कई पदों में भी हो रहा हो, हर परिवर्तन में जो एंथैल्पी का मान है वह स्थिर है। तो Q2 बराबर Q1 होगा। हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम के कुछ अनुप्रयोग भी हैं। हेस ने विभिन्न ऐसी अभिक्रियाओं के बारे में एंथैल्पी की गणना की जहां पर प्रयोग के द्वारा उसे डायरेक्टली, अ, मापन कर पाना संभव नहीं हो पाता था। तो उन्होंने अपने नियम के आधार पर कई ऐसे एंथैल्पी परिवर्तन को अभिक्रियाओं के लिए दिया जहां पर हम अप्रत्यक्ष ढंग से भी एंथैल्पी का मान उस अभिक्रिया के लिए ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे संभवन की एंथैल्पी। मीथेन, एथेन, बेंजीन, इन सब की संभवन ऊष्मा का मान प्रयोगों द्वारा जब प्रत्यक्ष रूप से गणना नहीं की जाती है तब हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम के आधार पर इसकी गणना कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक सिंपल सा उदाहरण जो हमने अभी देखा वो भी हम ले सकते हैं कि कार्बन, अ, मोनोऑक्साइड की संभवन एंथैल्पी हमें ज्ञात करनी है। हमारे पास दो अलग-अलग समीकरण दिया हुआ है। सबसे पहला समीकरण है कार्बन ऑक्सीजन से क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बना। यहाँ पर हम इसे कार्बन की दहन ऊष्मा के रूप में भी ले सकते हैं या कार्बन की दहन एंथैल्पी के रूप में भी इसे मान सकते हैं। तो delta H one equal to minus three ninety three point five kilo joule per mole है। दूसरा समीकरण यहाँ पर देखिए, carbon monoxide plus half O two. तो चूंकि यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड है और फिर हम हाफ ओ टू कहते हैं, तो हाफ ओ टू मतलब यहाँ एक ओ, जब C O plus half O two equal to हम लिखेंगे तो ये प्राप्त होगा सी ओ टू। यहाँ डेल्टा एच का मान जो प्राप्त हुआ है minus two eighty three kilo joule per mole. तो C plus half O two equal to C O, तो delta F H equal to यहाँ पर ज्ञात करना है। तो चूंकि यहाँ पर हमें कार्बन मोनोऑक्साइड का एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन या संभवन की एंथैल्पी ज्ञात करनी है, तो इसके लिए हम इन दोनों समीकरणों का हेल्प लेंगे। तो किस प्रकार होगा, समीकरण एक से समीकरण दो को घटाएंगे। तो जब समीकरण एक से समीकरण दो को घटाते हैं तो जो मान प्राप्त होता है उस, उम, समीकरण में भी हमें इस प्रकार की व्यवस्था दिखाई देती है कि कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है और यह कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है कार्बन एवं हाफ ओ टू से। तो जब ये C plus half O two equal to C O बना तो ये जो मान है आप देखिए जब कैलकुलेट करेंगे तो minus three ninety three point five माइनस फिर माइनस टू एट्टी थ्री। चूँकि यहाँ समीकरण एक से समीकरण दो को माइनस कर रहे हैं तो माइनस साइन लगाएँगे और माइनस माइनस होगा प्लस। तो यहाँ एक माइनस में वैल्यू है और एक प्लस में वैल्यू है, तो जो ज़्यादा मान होगा उससे कम मान को हम घटा देंगे। तो जो वैल्यू प्राप्त हुई है डेल्टा एच के लिए एक सौ दस दशमलव पाँच किलो जूल प्रति मोल। तो यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड का एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ज्ञात किया हमने। तो इसी तरह से कार्बन के विभिन्न जो और यौगिक हैं, मीथेन, एथेन, बेंजीन, इनके लिए भी संभवन की ऊष्मा ज्ञात की जा सकती है, लेकिन उसके लिए आपको कई प्रकार के अन्य अभिक्रियाओं को दिया जाएगा, प्रत्यक्ष ढंग से उसे हम ज्ञात कर सकते हैं। जैसे किसी के लिए दहन की ऊष्मा दी हुई होगी, किसी के लिए एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया होगा या एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन दिया होगा। कई प्रकार की एंथैल्पी का मान लेकर हम उस एंथैल्पी को ज्ञात कर सकते हैं जिसे हमें ज्ञात करना है। तो संभवन की एंथैल्पी के अलावा और भी कई एंथैल्पी का मान है जो हम यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं। दूसरा हम देखेंगे विलायकन की एंथैल्पी। विलायकन की एंथैल्पी का अर्थ होता है कि जब भी किसी आयनिक यौगिक में किसी भी प्रकार का विलायक घोला जाता है तो सबसे पहले वह जो आयनिक यौगिक है वो अपने आयनों में विभक्त होगा। जब वह अपने आयनों में विभक्त हो जाएगा उसके बाद विपरीत आवेश वाले जो आयन होंगे वह अपने चारों तरफ विलायक के ऐसे अणुओं को या इस तरह से आवेश को अपनी ओर आकर्षित करेंगे विलायक के अणुओं से जो उनके सामने विपरीत आवेशित होंगे। यदि हम NaCl को H2O में डिसॉल्व करते हैं तो देखिए Na plus और Cl minus बनता है, और जब यहाँ पर विलायक के रूप में जल लिया गया, H2O लिया गया, तो चूँकि H2O एक ध्रुवीय अणु होता है तो उसमें भी H plus OH minus के फॉर्म में है, तो वहाँ भी हम ये मानेंगे कि पॉजिटिव निगेटिव एंड है। तो जो सोडियम आयन है, देखिए सोडियम आयन जो जल के अणु से चारों तरफ से घिर गया और Cl minus भी जल के अणुओं से चारों तरफ घिरा हुआ है, लेकिन यहाँ जो जल के अणुओं का आवेश है वो विपरीत है, यानी जल के अणु का जो ऋण ध्रुव है वो Na plus के सामने है। इसी प्रकार जो Cl minus है तो Cl minus के चारों तरफ भी जल के अणु हैं, Cl minus है तो उसके सामने पॉजिटिव साइन होगा यहाँ पर, और अगर धन है Na plus है तो इसके सामने जल के अणु का निगेटिव पोर्शन होगा, और यदि Cl minus है तो जल के अणु का पॉजिटिव पोर्शन इसके चारों तरफ आकर्षित रहता है। तो जल योजन की एंथैल्पी भी कई बार हम डायरेक्टली प्रयोगात्मक ढंग से ज्ञात नहीं कर पाते हैं, तो हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम के आधार पर हम किसी भी यौगिक के लिए जल योजन की एंथैल्पी की गणना कर सकते हैं। सबसे पहले इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझेंगे कि देखिए ए बी एक आयनिक यौगिक है, तो जब ए बी एक आयनिक यौगिक है विभक्त होगा, जैसा कि हमने NaCl के लिए देखा कि वह Na plus और Cl minus में विभक्त हुआ, तो इसी प्रकार जो ए बी है वह विभक्त होगा ए प्लस एवं बी माइनस में। तो ए बी से ए प्लस और बी माइनस का बनना, तो चूँकि यहाँ पर विलायकन एंथैल्पी को अगर हम देखेंगे तो विलायकन हुआ, ए बी में कोई भी विलायक डिसॉल्व हो रहा है तो यहाँ जो एंथैल्पी होगा ये कहलाएगा विलायकन का एंथैल्पी। तो चूँकि यहाँ पर जल के अणु का जुड़ना हो रहा है तो जल के अणु तो यहाँ ऊष्मा उत्पन्न होगी, इसे हम ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया के रूप में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ए प्लस और बी माइनस बना, इसी पद तक यदि हम पहुँचेंगे, यानी ए बी से ए प्लस बी माइनस बना है तो ये सिंगल एक स्टेप है। यहाँ तक पहुँचने के लिए हम दो अलग-अलग स्टेप भी देख सकते हैं, जैसे ए बी फिर लेटाइस एनर्जी है, यहाँ पर देखिए लेटाइस एंथैल्पी को बता रहा है, यानी डेल्टा लेटाइस एच नॉट है। ये डेल्टा एच जो है लेटाइस नीचे लिखा है, इसका मतलब है कि यह जालक एंथैल्पी को शो करता है। तो जालक एंथैल्पी का अर्थ ये होगा कि जब भी किसी आयनिक यौगिक, चूँकि यह क्रिस्टली फॉर्म में है, तो पहले यह अपने आयनों में विभक्त होता है। जब यह अपने आयनों में विभक्त हो जाता है उसके बाद यहाँ पर कोई भी विलायक, यदि जल के रूप में विलायक है तो जल योजन की एंथैल्पी होगी। अब कोई भी विलायक इन आयनों से अटैच होता है, जैसा कि हमने जल एवं NaCl के उदाहरण में देखा। तो दूसरे स्टेप में देखिए यहाँ पर डेल्टा एच हाइड्रेशन लिखा हुआ है, H Y D hydration enthalpy यानी जल योजन की एंथैल्पी एच नॉट के फॉर्म में है। तो ये पहला स्टेप हो गया ए बी से ए प्लस बी माइनस का बनना, और दूसरे पद में यहाँ पर जो ए बी है वो सबसे पहले उसका जो आयंस है उसमें वो विभाजित होता है ए प्लस बी माइनस में। यहाँ जो एंथैल्पी है वह जालक एंथैल्पी होगी, और जब यहाँ एंथैल्पी परिवर्तन को हम देख लेते हैं फिर हम देखेंगे जल योजन की एंथैल्पी। तो इसमें दोनों एंथैल्पी का योग होगा। तो यहाँ जो मान हमें प्राप्त होता है delta sol H naught, delta sol H naught का अर्थ है विलायकन की एंथैल्पी मानक अवस्था में equal to delta lattice H naught जो कि जालक एंथैल्पी को बताता है, plus delta H Y D यानी हाइड्रेशन एंथैल्पी एच नॉट. तो मानक अवस्था में जो हाइड्रेशन की एंथैल्पी है, मानक अवस्था में जो जालक एंथैल्पी है, इन दोनों का योग होता है मानक अवस्था में विलायकन की एंथैल्पी के। तो इस आधार पर भी हम हेस के नियम के आधार पर हम किसी भी पदार्थ के लिए, किसी भी यौगिक के लिए जल योजन की एंथैल्पी ज्ञात कर सकते हैं। तो हमेशा आप याद रखेंगे कि जो जल योजन की एंथैल्पी होती है चूँकि जल के अणु जुड़ते हैं तो जब कोई अणु जुड़ता है तो ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो ऊष्मा उत्पन्न हो रही है अर्थात वह निगेटिव यानी कि ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया है। तो डेल्टा एच का मान हाइड्रेशन एनर्जी यहाँ पर माइनस में काउंट होता है। जब कोई आयनिक यौगिक अपने आयनों में विभक्त हो रहा है, अर्थात हम जालक एंथैल्पी की बात करते हैं, तो जब हम जालक एंथैल्पी की बात करेंगे, किसी भी आयनिक यौगिक को जब हम विभक्त करते हैं आयनों में तो ऊष्मा देनी होती है, तो ऊष्मा देनी होती है अर्थात वो ऊष्मा शोषी अभिक्रिया हो गई, तो डेल्टा एच का मान यहाँ पर पॉजिटिव होगा। तो आप हमेशा याद रखेंगे कि जालक एंथैल्पी का मान पॉजिटिव साइन लिए हुए होगा और जो जलयोजन की एंथैल्पी का मान है वह निगेटिव साइन लिए हुए होता है। हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन नियम के आधार पर हम अपरूपीय जो संक्रमण होता है, यानी एक अपरूप का दूसरे अपरूप में जो परिवर्तन है, इसके लिए एंथैल्पी परिवर्तन की गणना भी कर सकते हैं। तो इसका बहुत ही सिंपल सा उदाहरण है, जैसे कार्बन के दो अपरूप हैं, हीरा एवं ग्रेफाइट। तो इस दौरान एंथैल्पी में परिवर्तन कैसे होता है, तो इसके लिए भी हम दो अप्रत्यक्ष पदों का उपयोग करके एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जो अपरूप का परिवर्तन है और अपरूपों के लिए जो एंथैल्पी परिवर्तन का मान है वो हम ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप देखिए, यहाँ हीरा, हीरा लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पर एक अपरूप है, कार्बन का एक अपरूप हीरा plus O two is equal to C O two. तो यहाँ जो एंथैल्पी परिवर्तन है वो minus three ninety five point four kilo joule per mole. दूसरा है यहाँ पर कार्बन का जो दूसरा अपरूप है graphite plus O two is equal to C O two. Delta H यहाँ पर जो एंथैल्पी परिवर्तन का मान है वह प्राप्त हुआ minus three ninety three point four kilo joule per mole. यहाँ पर दो अलग-अलग समीकरण हैं, तो समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर जो मान प्राप्त होगा वो देखिए, डेल्टा एच बराबर minus two kilo joule per mole. तो यहाँ जब हम समीकरण को हल करते हैं तो जो भी समान मान है और विपरीत पक्ष में है तो वह यहाँ पर कट जाता है। तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन कैंसिल होगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड भी कैंसिल होगा, तो कार्बन हीरा जो कार्बन का एक अपरूप है वह ग्रेफाइट के फॉर्म में परिवर्तित होता है। तो इस दौरान भी देखिए हीरा से ग्रेफाइट में परिवर्तन हो रहा है, तो यहाँ पर भी एंथैल्पी परिवर्तन का जो मान है वह हम कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि minus two kilo joule per mole प्राप्त हुआ। तो ये जो अपरूपों का संक्रमण है, अपरूप एक अवस्था से दूसरे अवस्था में जो परिवर्तन होते हैं, तो इसे भी हम, अ, हेस के स्थिर ऊष्मा संकलन नियम के आधार पर ज्ञात कर सकते हैं।
हेस नियम आधारित कुछ प्रश्न हम देखेंगे।
पहला प्रश्न, बेंजीन यानी C6H6 के निर्माण के एंथैल्पी की गणना कीजिए, जबकि बेंजीन कार्बन एवं हाइड्रोजन के दहन की एंथैल्पी क्रमशः minus three two six seven point seven kilo joule, minus three ninety three point three kilo joule तथा minus two eighty six point six kilo joule है। यहाँ पर जो हमें समीकरण प्राप्त करना है वह समीकरण है six C plus three H two is equal to C six H six. तो डेल्टा एच यहाँ ज्ञात करना है। चूँकि बेंजीन के निर्माण की एंथैल्पी हमें ज्ञात करनी है तो बेंजीन यहाँ कार्बन एवं हाइड्रोजन से बनता है, इसलिए six C plus three H two is equal to C six H six. तो ये गेटिंग इक्वेशन है, इस इक्वेशन तक हमें पहुंचना है और इस प्रश्न में किसी भी प्रकार का समीकरण नहीं दिया है, इसलिए हमें सभी समीकरणों को पहले बनाना पड़ेगा। तो चूंकि यहाँ पर बेंजीन, कार्बन एवं हाइड्रोजन की दहन एंथैल्पी दी हुई है, तो अब हम समीकरण बनाने का प्रयास करते हैं। पहला समीकरण होगा C six H six plus fifteen by two O two is equal to six C O two plus three H two O. चूँकि बेंजीन, कार्बन या हाइड्रोजन इसके दहन से इसके ऑक्साइड्स प्राप्त होते हैं, तो इसी तरह से बेंजीन का जब दहन होता है तो सी ओ टू और एच टू ओ प्राप्त होता है। समीकरण को हम संतुलित कर लेंगे और डेल्टा एच का मान बेंजीन के दहन के लिए डेल्टा एच का मान minus three two six seven point seven kilo joule है। दूसरा समीकरण कार्बन के लिए, कार्बन के दहन ऊष्मा के लिए, तो carbon plus O two is equal to C O two, delta H equal to minus three ninety three point three kilo joule. तीसरा है H two plus half O two is equal to H two O, delta H is equal to minus two eighty six point six kilo joule. समीकरण दो को छः से गुणा करते हैं और समीकरण तीन को तीन से गुणा करते हैं और दोनों को गुणा करने के बाद जो प्राप्त समीकरण है उसको जोड़ते हैं। तो देखिए क्या प्राप्त होता है। तो समीकरण दो में छः से गुणा करने पर जो समीकरण प्राप्त होगा वह होगा six C plus six O two is equal to six C O two. यहाँ डेल्टा एच का जो मान था, चूँकि यहाँ डेल्टा एच का मान माइनस three ninety three point three है, उसमें सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू आती है minus two three five nine point eight kilo joule. इसी तरह से समीकरण जो तीन है उसको तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो जो समीकरण प्राप्त होता है वह है three H two plus three by two O two is equal to three H two O.
Delta H equal to minus eight fifty nine point eight kilo joule. जो भी यहाँ मान दिया हुआ है, यदि हम समीकरणों में जिस अंक से गुणा करते हैं तो जो यहाँ एंथैल्पी की वैल्यू है उसमें भी उसी अंक से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि हम समीकरण की बात करते हैं। अब दोनों प्राप्त समीकरणों को जोड़ने पर six C plus three H two plus fifteen by two O two is equal to six C O two plus three H two O. अब यहाँ पर एंथैल्पी परिवर्तन की वैल्यूज़ को भी हम योग करेंगे तो डेल्टा एच बराबर minus three two one nine point six kilo joule. समीकरण फोर से समीकरण एक को घटाने पर समीकरण फोर्थ हमें क्या प्राप्त हुआ है, six C plus three H two plus fifteen by two O two is equal to six C O two plus three H two O, delta H minus three two one nine point six kilo joule. अब समीकरण एक जो हमने पहले देखा था, C six H six plus fifteen by two O two is equal to six C O two plus three H two O, तो delta H equal to minus three two six seven point seven kilo joule. यहाँ घटाने पर जो वैल्यूज़ प्राप्त होते हैं, चूँकि घटाने पर जो नीचे वाले समीकरण में हम सभी जगह माइनस चिन्ह लगा देते हैं, जो भी समीकरण रहेगा उसका अपोजिट साइन हमें नीचे लगाना है। चूँकि यहाँ पर प्लस है सी सिक्स एच सिक्स के सामने, तो हम यहाँ पे माइनस लगा देंगे। Fifteen by two O two नीचे वाले में यहाँ भी प्लस है तो हम माइनस लगाएंगे। तो जो भी समीकरण में चिन्ह बना हुआ है जिस भी यौगिक के सामने या वैल्यू के सामने, उसका अपोजिट साइन हम नीचे लगा देंगे। जैसे डेल्टा एच के सामने यहाँ पे minus three two six seven point seven है, तो जब हम इसे घटाएंगे तो यहाँ प्लस साइन लगेगा। तो six C plus three H two minus C six H six is equal to delta H equal to forty eight point one kilo joule per mole. Six C plus three H two is equal to C six H six, क्योंकि यहाँ पर सी सिक्स एच सिक्स माइनस है, इसको हम यदि पक्ष बदल देते हैं तो ये दूसरी तरफ चला जाएगा। तो जो समीकरण प्राप्त हुआ है six C plus three H two is equal to C six H six delta H बराबर forty eight point one kilo joule per mole. तो बेंजीन के निर्माण की एंथैल्पी है forty eight point one kilo joule per mole. निम्नलिखित आंकड़ों से methyl alcohol C H three O H की मानक विरचन एंथैल्पी ज्ञात कीजिए। यहाँ समीकरण हमें दिया गया है C H three O H plus three by two O two is equal to C O two plus two H two O, delta H naught equal to minus seven twenty six kilo joule per mole, carbon plus O two is equal to C O two, delta H naught equal to minus three ninety three kilo joule per mole.
अगला समीकरण है H2 plus half O two is equal to H two O. तो delta H naught equal to minus two eighty six kilo joule per mole. इस प्रश्न में हमें तीन समीकरण अलग-अलग दिए हुए हैं और तीनों ही यहाँ दहन ऊष्मा को या दहन की एंथैल्पी को दर्शाते हैं। इस समीकरण में हमें ज्ञात करना पड़ेगा कि किस प्रकार मेथिल अल्कोहल का निर्माण होता है। तो मेथिल अल्कोहल के निर्माण के लिए हमें समीकरण प्राप्त करना है। तो यह समीकरण होगा आवश्यक समीकरण कार्बन धन टू एच टू धन half O two is equal to C H three O H delta H naught question mark. यहाँ पर हमें ज्ञात करना है, चूँकि मेथिल अल्कोहल की विरचन की एंथैल्पी हमें ज्ञात करनी है। समीकरण तीन में दो से गुणा करते हैं तो हमें प्राप्त होगा two H two plus O two is equal to two H two O, delta F H naught equal to minus five seventy two kilo joule per mole. प्राप्त जो समीकरण है उसमें समीकरण दो को जोड़ते हैं तो C plus O two is equal to C O two delta H naught यहाँ minus three ninety three kilo joule per mole है। प्राप्त समीकरण यहाँ two H two plus O two is equal to two H two O delta H naught minus five seventy two kilo joule per mole, दोनों को हम प्लस करेंगे तो जो समीकरण प्राप्त होगा carbon plus two H two plus two O two is equal to C O two plus two H two O delta H naught equal to minus nine sixty five kilo joule per mole. यहाँ जो समीकरण हमें प्राप्त हुआ है इस समीकरण से समीकरण एक को घटाने पर देखिए क्या प्राप्त होता है। तो carbon plus two H two plus two O two is equal to C O two plus two H two O delta F H equal to minus nine sixty five kilo joule per mole. तो डेल्टा एच नॉट है यहाँ पर, अर्थात मानक एंथैल्पी को दर्शाता है। इसमें से हम समीकरण जो एक है उससे घटाएंगे तो C H three O H plus three by two O two is equal to C O two plus two H two O. तो डेल्टा एफ एच नॉट यहाँ प्राप्त होता है minus seven twenty six kilo joule per mole. तो यहाँ भी चूंकि समीकरणों को घटा रहे हैं तो विपरीत चिन्हों को हम नीचे लगाते जाएंगे। यदि ऊपर वाले यौगिकों के सामने प्लस साइन है तो हम माइनस लगाएंगे और यदि किसी अंक के सामने माइनस है तो उसके नीचे हमें प्लस लगाना है। तो सी एच थ्री ओ के नीचे माइनस, ओ टू के नीचे माइनस, सी ओ टू के नीचे माइनस और एच टू ओ के नीचे माइनस और डेल्टा एच के नीचे हम प्लस लगा रहे हैं क्योंकि डेल्टा एच की वैल्यू यहाँ माइनस में दी हुई है। जो भी आ, समान वैल्यूज़ है उसको यदि अलग-अलग चिन्ह है तो उसे हम कैंसिल करते जाएंगे। जैसे C O two C O two cancel होगा, H two H two O cancel होगा और इसी तरह से टू ओ टू और three by two O two को हम देखते हैं घटाकर क्या मान प्राप्त होता है। तो देखिए C plus two H two plus half O two is equal to C S three O H. चूँकि C S three O H minus sign है, जब हम अपोजिट पक्ष में लेके जाएंगे तो ये माइनस साइन प्लस हो जाएगा, तो C S three O H delta F H naught equal to minus two thirty nine kilo joule per mole.